Hello everyone, welcome to Abhimanyu IS, this is Rameen, senior faculty Abhimanyu IS and today I am going to make an important announcement और एक तरह की information भी देना चाहूंगा उन अस्पारेट्स और स्टुडेंट्स को those who are eagerly waiting for the notification of HES, HES Haryana, PCS Punjab and HPS Himachal जो इन तीनों examination को target कर रहे हैं, इन तीनों examination की तियारी करना चाहा रहे हैं तो उनको मैं ये बताना चाहता हूं, especially those as parents who will be starting off with their classes जो classes की शुरुवात करें, classes लीनी है, हर्माचल अपनी announcement कर चुका है कि वो जून के अंदर prelims करवाएगा, Punjab is about to announce the notification, or announce the date sheet of the coming 2023 within the month of November, November के महिने में वो अपनी PCS की notification निकालने वाला है, हर्याना अपनी notification की examination की date, December तक निकालेगा, अगर December तक नहीं निकालता है, तो February तक तो वो notification निकालेगा ही क्योंकि पंजाब हिमाचल निकाल चुका है, पंजाब 2020 में लास निकाला था, दो साल की gap पढ़ लिए, इसरे साल तो anyhow होना ही होना है, notification आने ही वाली नमंबर में, और हर्याना की भी दो साल की gap होगा, तो 2023 के अंदर हिमाचल, हर्याना, एंड पंजाब कमिशन, इन तीनों क कमिशन की examinations होने वाली है, और अच्छी बात यह है कि इन तीनों examinations जो होने वाली है या होंगी, यह within a span of three to four months, तीनों की prelims हो जानी है, June, July, August, May, June, July, इस तरह के तीन से चार मेने के span में, यह तीनों examinations हो जानी है, तो aspirants और students में उनको बोलना चाहता हूँ, जिन्होंने अ ज़रूर बिठा कर रखें, कि इस examination की, state की species की examinations की, minimum कम से कम time जो बोल सकते है, six months तो लगते ही है, और six to nine months के duration में, आपकी state civil services के त्यारी बहुत अच्छी हो सकती है, अच्छी खासी हो सकती है, we have seen a lot of examples, देखाया है, तो अगर अब ही से आप देखो, October महीने से देखो, त तो April, May, June को अगर आप देखते हो, तो ये six months, six to nine months के, basically they are on the deadline में ही पढ़ रहे हैं, और छे से नौ महीने के तयारी है, टाइम प्रेंड इस पर आपको चाहिए, तो October में अगर आप अपनी preparation स्टार्ट करते हैं, तो April तक में आपकी इतनी तयारी तो हो जाएगी कि आप prelims क को qualify करें, exactly six months, फिर बाकी फिर और तीन मंथ का टाइम आपको prelims के बाद मिलेगा, वहाँ पर फिर मेंस के तयारी तो तो spirits ऐसे भी हैं, जो इन तीनों exam को target करेंगे, हर्याना, हिमाचल पर जाएग, तो उनके लिए तो ये best time है कि आपनी तयारी start कर ही लें, और उनके लिए जो हर्याना और पंजाब specific, हिमाचल specific की तयारी करना चालता है, उनके लिए वह बोलना चाहता हो, now is the right time to kickstart your preparation, क्योंकि आपको classes की जुरत है, तो classes के साथ साथ, आपको self-study भी करनी है, तो class और self-study के लिए six months, six to nine months आप लगाएं और आपके तयारी को अभी one new IS, 7th of October, that is the coming Friday, 7th of October, से अपनी fresh batches announce कर रहा है, combined state civil services, GS के लिए, GS के लिए, GS के लिए, और इस जो batches start होगी, 7th of October, से, इसके लिए अगर किसी ने trial लेनी है, या online lectures देखने है, या trial लेने है, तो वो description के, video के description में जाएं, वहाप एक link डली है, उस link पे click करें, और अपने trial को avail करें, और देख लें किस model पर मन्यों आया, इसकी classes चल रही है, basically we are going, we are going in the hybrid model, और आज के time पे जो यह जमाना आ चुका है, विना hybrid model के, it is difficult to survive, कभी आप class के लिए आप आ रहे हो, कभी नहीं आ पा रहे हो, कभी कुछ चोटिया हो रही है, या फिर कभी घर जाना पढ़ रहा है, कभी क रहे हो, कभी आप आप रहे है, तो offline or online जोनों मोन में वैलेबल है, लिक किया को सूर और यह लिडेर को आपने वह ट्रायल को अवेल करे है, और लल से जल अपनी तयार को सुरू करे, अपनी तयार को चूरू करे में, दो कि को नधर अपनी नचना और टीड ग्जमिनेशन प फ्रेमा चलो पंजाब होने वाले और अभी सहरण अब सर्केंट हो exactly you have 69 months in hand and this is the right time to kick-start your preparation and अपने यारे को अपने यारे को सक्सेसमों कर्ण कहां थे कैक एलों सब्सक्राइब को फॉपन्स अगें best of luck to all of you and thank you